सो हेलो गाइस, कैसे हो आप? स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। यदि आप एक रिटेलर हैं और आप Jio POS plus application use करते हैं तो गाइस आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि जब भी हम किसी कस्टमर का MNP सिम एक्टिवेट करते हैं तो वहां पर हमें UPC Code या PORT Code डालना होता है। तो गाइस आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ बिना UPC Code डाले आप कैसे एमएनपी कर सकते हैं। तो गाइस कंप्लीट वीडियो देखना और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर देना। और यदि आप एक रिटेलर हैं और अभी तक आपने मुझे मेरे Telegram Channel पर फॉलो नहीं किया तो जल्दी से भाई मुझे टेलीग्राम पर फॉलो कर लें, क्योंकि जब भी मैं कोई नई अपडेट आती है तो मैं इसी Telegram Channel पर डालता हूं। तो जल्दी से भाई फॉलो कर लें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चलो चलते हैं और अभी आपको बताते हैं। तो रिटेलर भाइयों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने अपना Jio POS plus application open कर लिया है। यहाँ पर आपको Jio digital KYC, Jio Aadhaar ekyc के ऑप्शन नज़र आ रहे होंगे। तो भाइयों यदि आपका Jio Aadhaar ekyc का ऑप्शन ओपन नहीं हो रहा तो पहले आपको रिटेलर आधार ekyc करनी पड़ेगी। कैसे करनी है उसके रिगार्डिंग मैंने अपने चैनल पर वीडियो बना रखी है, कंप्लीट वीडियो देख सकते हैं। लिंक उसका मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, ऊपर आई बटन पर भी आ जाएगा। अभी यहाँ पर आपको मोबिलिटी सेलेक्ट कर लेना है यदि आपने सिम एक्टिवेट करना है। तो गाइज जैसे मैंने मोबिलिटी सेलेक्ट किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नेक्स्ट पेज ओपन हो चुका है। तो गाइज सबसे पहले जो रिटेलर हैं पोस्ट के, उन्हें यहाँ पर अपना फिंगरप्रिंट लगाना होगा। तो गाइज फिंगरप्रिंट के माध्यम से यदि आप एक्टिवेशन करते हैं तो कस्टमर को बाद में टेली वेरिफिकेशन ही करवानी पड़ती। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास है मंत्रा डिवाइस। पहले Mantra device Jio POS plus में वर्क नहीं करता था तो इसीलिए मैं P V five ten device से jio की एक्टिवेशन करता था। तो अभी Jio pos plus में मंत्रा डिवाइस काम कर रहा है। आज मैं आपको लाइव मंत्रा डिवाइस से jio की एक्टिवेशन करके बताऊंगा। तो गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने OTG लगा रही है मंत्रा डिवाइस में। तो जैसे मैं मोबाइल से कनेक्ट करूँगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं I agree and continue पर मैंने क्लिक किया तो मंत्रा डिवाइस एक्टिवेट हो चुका है। जैसे मैं क्लिक करूँगा फिर से I agree पर, तो अभी आप देख सकते हैं कि मेरा मंत्रा डिवाइस एक्टिवेट हो चुका है। अभी मैं अपना फिंगरप्रिंट लगाऊंगा यहाँ पर। तो गाइज जैसे आप देख सकते हैं कि मैंने फिंगरप्रिंट लगाया, एजेंट KYC, अभी एजेंट के जो फिंगरप्रिंट है वो मैच हो रहे हैं। तो अभी आप देख सकते हैं। अभी तक आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें गाइज, वीडियो को जरूर लाइक कर दिया करें क्योंकि बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं agent Aadhaar KYC successfully submit हो चुकी है। तो रिटेलर भाइयों अभी आपके पास जो कस्टमर आया है सिम लेने के लिए उसकी आपको डिटेल यहाँ पर फिलअप करनी होगी। सबसे पहले तो कस्टमर का आपको आधार कार्ड नंबर फिलअप करना है, अदर कनेक्शन में आपको यस कर देना है और आगे आपको कस्टमर की लाइव फोटो कैप्चर करनी है, पीछे वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने कस्टमर की लाइव फोटो क्लिक कर ली। तो गाइज इतना सब फिल करने के बाद जैसे आप I agree and capture पर क्लिक करेंगे तो अभी आपको कस्टमर का फिंगरप्रिंट लगाना होगा। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने अपना डिवाइस कनेक्ट कर लिया। जैसे मैं I agree and capture पर क्लिक करूंगा तो अभी आपकी कस्टमर की जो डिटेल है वो आधार कार्ड से वेरीफाई होगी। जैसे कस्टमर की डिटेल वेरीफाई होती है तो आपका जो बायोमेट्रिक डिवाइस है वो ऑन हो जाएगा। तो अभी आप देख सकते हैं मैं कस्टमर का फिंगरप्रिंट लगा दूंगा। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कस्टमर KYC अभी सक्सेसफुली हो चुकी है। तो गाइस जैसा आपने देखा कि यदि आप आधार Ekyc के माध्यम से सिम एक्टिवेट करते हैं तो आपको कोई भी आधार कार्ड की फ़ोटो अपलोड नहीं करनी होगी, कुछ भी एड्रेस नहीं भरना, ओनली आपको आधार कार्ड के नंबर डालने हैं, कस्टमर का फिंगरप्रिंट लगाना है। और जैसे आप प्रोसीड करेंगे तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं कस्टमर की डिटेल आ चुकी है, आपको कोई फिलअप नहीं करना और नीचे आपको कस्टमर का अल्टरनेट मोबाइल नंबर डाल देना है। और रिटेलर भाई आपको बता दूँ कि इस अल्टरनेट नंबर पर कोई भी ओटीपी नहीं आएगा। यदि कस्टमर कहता है कि मेरे पास नंबर नहीं है, उसको बता दें कि सर आपको ऐसे ही अल्टरनेट नंबर देना है, इस पर कोई ओटीपी नहीं आने वाला। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्टिवेशन का पेज ओपन हो चुका है। यहाँ पर आपको कस्टमर का सिलेक्ट करना है कि कस्टमर MNP करवा रहा है या नया सिम ले रहा है। यदि कस्टमर कहता है कि मैंने नया सिम लेना है तो आप जैसे प्रीपेड पर सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको एफआरसी सेलेक्ट करनी है। एफआरसी के रिगार्डिंग मैंने अपने चैनल पर पहले भी वीडियो बना रखी है कि अभी jio की कौन सी एफआरसी चल रही है जिसमें रिटेलर भाइयों को बहुत अच्छा खासा कमीशन दे रही है कंपनी। आप कंप्लीट वीडियो देख सकते हैं, लिंक उसका मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं गाइज मैंने MNP पर क्लिक कर दिया। तो रिटेलर भाइयों जिस भी कंपनी के नंबर को आप jio में पोर्ट आउट करना चाहते हैं उसकी आपको यहाँ पर डिटेल फिलअप करनी होगी। सबसे पहले आपको मोबाइल नंबर डालना है और आगे आपको UPC Code डालना है। और अभी मैं आपको बताता हूँ कि बिना UPC Code डाले आप कैसे MNP कर सकते हैं। तो गाइस कई बार ऐसा होता है कि हमारे पास जो कस्टमर आया है Sim Port करवाने के लिए उसके नंबर पर UPC Code नहीं आ रहा, तो कस्टमर तो इतना टाइम वेट नहीं करेगा, तो इसीलिए आप डमी कोड डालकर उसकी Sim Port कर सकते हैं। बाद में आपको कंपनी को सही UPC Code सेंड कर देना है। और अभी आपको बताता हूँ कि आपको UPC Code में क्या डमी कोड डालना है। आपको बड़े अक्षरों में लिखना है A M triple nine triple nine. इतना सब लिखने के बाद आपको नीचे जनरेशन डेट सेलेक्ट कर लेनी है, जिस भी कंपनी का सिम है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। और आपको कस्टमर को बता देना है कि सर आपके नंबर पर UPC Code नहीं आ रहा तो मैंने डमी कोड डाला है, बाद में जब भी आपको नंबर पर UPC Code आ जाएगा तो आप मुझे सेंड कर दें, तभी आपकी सिम एक्टिवेट होगी। तो गाइज़ इतना सब भरने के बाद आप जैसे कंटिन्यू करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी आपको प्रीपेड सेलेक्ट कर लेना है। तो अभी आपको यहाँ पर M N P F R C plan select कर लेना है। तो गाइज़ इसके रिगार्डिंग भी मैंने वीडियो बनाई है कि अभी किस एफआरसी में आपको रिटेलर भाइयों को सबसे ज़्यादा कमीशन दे रही है कंपनी। आप कंप्लीट वीडियो देख सकते हैं, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो गाइस यहाँ पर एक MNP है 239 की, वो मैं सेलेक्ट कर लूँगा। इसमें आपको टू ट्वेंटी रुपीज़ OTF मिल जाएगा यदि आप एक MNP कर देते हैं, टोटल पैसा वापस आ जाएगा। यहाँ पर आपको रेफरल नंबर में वन टू थ्री फोर फाइव डाल देना है। अभी आपके पास जो भी सिम होगी उसको आपको स्कैन कर लेना है, उसका ICID code. तो गाइस यहाँ पर आप देखते हैं मेरे पास jio की सिम है, तो मैं ICID code QR code इसका स्कैन कर लूँगा। तो गाइस जैसे मैंने क्यूआर कोड स्कैन किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सिम का क्यूआर कोड स्कैन हो चुका है।
तो गाइज़ यहाँ पर आप देख रहे हैं सिम की पूरी डिटेल आ चुकी है। अभी यहाँ पर आपको नीचे नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो भाइयों आगे आपको कस्टमर की डिटेल वेरीफाई करनी है। जैसे आप चेक मार्क पर क्लिक करेंगे, प्रोसीड करेंगे, कस्टमर की डिटेल वेरीफाई हो जाएगी। आगे जो पोस्ट के रिटेलर होंगे उन्हें अपनी एजेंट ऑथराइजेशन करनी होगी, यानी कि उनको फिर से अंगूठा लगाना होगा। जैसे वो I agree and capture पर क्लिक करेंगे, डिवाइस ऑन हो जाएगा, फिंगरप्रिंट उनको फिर से लगाना है। तो गाइज़ अभी आप देख सकते हैं कि एजेंट ऑथराइजेशन कंप्लीट हो चुकी है, नेक्स्ट पेज ओपन हो चुका है। अभी कस्टमर को अपनी ऑथराइजेशन करनी होगी। यहाँ पर मैं नीचे स्क्रॉल करूँगा तो गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं सिम के लास्ट फाइव डिजिट ICID नंबर आपको डालने होंगे। तो गाइज़ मैं अभी आपको बताता हूँ कि सिम के कौन से ICID नंबर होते हैं। तो गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास है ये सिम jio की। तो गाइज़ लास्ट का एक डिजिट छोड़कर लास्ट का एक डिजिट कौन सा है, नाइन। तो बाकी जो डिजिट बचते हैं वो आपको फिलअप करने होंगे। तो गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने डिजिट बचते हैं लास्ट के, नाइन एट टू फाइव टू वो डिजिट बच जाते हैं, एक डिजिट लास्ट का आपको छोड़ देना है। तो गाइज़ यहाँ पर आप देखते हैं आईसीआईडी नंबर डालने के बाद जैसे मैं आई एग्री एंड कैप्चर पर क्लिक करूँगा, फिर से जो कस्टमर है उनको अपनी फिंगरप्रिंट लगानी होगी। दो बार रिटेलर को अपनी फिंगरप्रिंट लगानी होगी, दो बार कस्टमर को अपनी फिंगरप्रिंट लगानी होगी। तो गाइज़ वीडियो बना रहा हूँ इसीलिए ज़्यादा टाइम लग रहा है। यदि आप खुद एक्टिवेशन करोगे jio Aadhaar Ekyc के माध्यम से विद इन टू मिनट के अंदर आप किसी भी कस्टमर की सिम एक्टिवेट कर सकते हैं। तो भाई अभी आप देखते हैं कस्टमर की जितनी भी डिटेल मैंने फिलअप की थी वो कंपनी को अपलोड हो चुकी है। अभी यहाँ पर आपको कैश का पेज आ चुका है, जितने की आपने एफआरसी सेलेक्ट की थी। जैसे मैंने 239 की एफआरसी सेलेक्ट की थी, यहाँ पर आपको कैश कटवाना है। जैसे आप कैश पर क्लिक करेंगे, डन करेंगे तो आपकी जो एक्टिवेशन कंप्लीट हो जाएगी। तो रिटेलर भाइयों इसी तरह आप बिना UPC Code डाले MNP सिम एक्टिवेट कर सकते हैं। तो अभी बात करते हैं, आपने डमी UPC Code तो डाल दिया, अभी आप कंपनी को सही UPC Code कैसे भेजेंगे। तो रिटेलर भाइयों जब कस्टमर के नंबर पर UPC Code आ जाता है तो अभी आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कि कस्टमर के नंबर पर UPC Code आ चुका है। अभी आपको अपने मोबाइल से मैसेज टाइप करना होगा, यूपीसी कस्टमर का नंबर और जो UPC Code आया वो आपको लिख देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सेंड करना है six double zero double zero six double zero double zero Jio के नंबर से आपको ये सेंड कर देना है। जैसे ही आप सेंड करेंगे तो अभी आप देख सकते हैं कि jio के नंबर से मैंने सेंड किया तो सेंड हो चुका है। कंपनी की तरफ से मुझे फिर से मैसेज आया है, thank you choosing Jio, you have received your port order successfully submit. जो आपकी रिक्वेस्ट है वो सबमिट हो चुकी है। इसी तरह आप बिना UPC Code डाले आप MNP कर सकते हैं। बाद में आप कंपनी को सही UPC Code भेज सकते हैं। गाइज मैं आशा करता हूं कि आपको कंप्लीट वीडियो पूरी तरह समझ आ चुकी होगी। और यदि आप एक रिटेलर हैं और अभी तक आपने मुझे टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया तो जल्दी से भाई मुझे टेलीग्राम पर फॉलो कर लें। यदि आपको Airtel, V, B S N L, Jio के किसी के भी रिचार्ज प्लान्स के चार्ज चाहिए, एफ आर सी प्लान्स के चार्ज चाहिए तो टेलीग्राम पर मैंने पहले से पोस्ट डाल रखी है, आप देख सकते हैं। यदि आपका कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक कर देना और अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से भाई सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।